नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बिहार उत्पाद दरोगा पेपर का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये पेपर कब हुआ था? तो 25 आठ 2019 को पेपर हुआ था। और आपको याद रखना ये मुख्य परीक्षा का पेपर है। और देखिए मेन बात होता है कि जो बिहार दरोगा है इसमें बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रिपीटेशन होते हैं पुराने एग्जाम का। तो आप अगर पुराने जो पेपर है उसे सोल्व करके नहीं जाते हैं तो आप अपने आप से एक तरीके से धोखा कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप पुराने पेपर को सोल्व करके जाइएगा तो आपको हम गारंटी देते हैं कि आप औरों के मुकाबले 10 से 15 नंबर ऊपर रहिएगा, 10 से 15 क्वेश्चन जो औरों के मुकाबले आप ऊपर रहिएगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जो अभी तक Telegram group join नहीं किया Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि किस मुगल शासक ने साहू को मुक्त किया था? तो किस मुगल शासक ने जो है साहू को मुक्त किया था? तो मुअज्जम ने मुक्त किया था। किसने? मुअज्जम ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हिस्टोरिका नामक प्रसिद्ध रचना किसकी है? तो हेरोडोटस का है। किसका है? हेरोडोटस का। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में पहला एम्स खुला था। भारत में पहला एम्स जो है कहाँ पर खुला था? तो भारत में जो पहला एम्स नई दिल्ली में खुला था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसने बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर ट्रांसफ़र किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? तो मीर कासिम के द्वारा किया गया था। मीर कासिम के द्वारा। मुंगेर कहाँ पर है? बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट है। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा काल क्रम के अनुसार आपके सही है? इसमें से कौन जो आपके काल क्रम के अनुसार आपके सही है? तो नामदेव सबसे पहले, फिर रामानुज, चैतन्य, तुलसी। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन जो है कांग्रेस का कभी अध्यक्ष नहीं रहा? इसमें से कौन जो है कभी भी कांग्रेस का अध्यक्ष रहा ही नहीं? तो आपको याद रखना है कभी भी कांग्रेस का अध्यक्ष बाल गंगाधर तिलक नहीं रहे। कौन रहे? बाल गंगाधर तिलक कभी भी कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं रहे, जबकि सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले और महात्मा गांधी आपके कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मार्ले मिंटो सुधार कब आया था? जो मार्ले मिंटो सुधार था वो कब आता है? तो 1909 में आता है। कब आता है? 1909 में आता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सती प्रथा का उन्मूलन किसके सहयोग से हुआ था? तो सती प्रथा का उन्मूलन जो है किसके सहयोग से होता है? तो राजा राम मोहन राय के सहयोग से। राजा राम मोहन राय के सहयोग से होता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मुगल और मेवाड़ के बीच संधि कब हुई थी? तो 1615 को हुआ था। कब हुआ था? 1615 में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ताजमहल के लिए पत्थर कहाँ से लाया गया था? तो ताजमहल बनाने के लिए जो है पत्थर कहाँ से लाया गया था? तो मकराना से लाया गया था। कहाँ से? मकराना से, ठीक है, इसे मकरान भी बोला जाता है। नेक्स्ट है कि कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था। कांग्रेस की स्थापना कब होती है? तो 1885 में कांग्रेस की स्थापना होती है।
नेक्स्ट है कि अलीगढ़ की संधि का संबंध किससे है? जो अलीगढ़ संधि है उसका संबंध किससे है? तो ईस्ट इंडिया कंपनी तथा सिराजुद्दौला से है। ईस्ट इंडिया कंपनी तथा सिराजुद्दौला से है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि यज्ञ की देखरेख कौन करता था? जो यज्ञ है, यज्ञ की देखरेख कौन करता था? तो ब्रह्मा करता था। कौन? ब्रह्मा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सुलह ए कुल की नीति किसने अपनाया था? तो सुलह ए कुल की नीति जो अकबर के द्वारा अपनाया गया था, अकबर के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इटली से, इटली ने आक्रमण कर किस देश को जीता था? अच्छा क्वेश्चन है कि इटली ने जो है आक्रमण कर किस देश को जीता था? तो मोरक्को को जीता था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रुद्रदामन से संबंधित कौन सा अभिलेख है? इसमें से जो चार अभिलेख का नाम दिया गया है, कौन आपके रुद्रदामन से संबंधित है? तो जो जूनागढ़ अभिलेख है रुद्रदामन से संबंधित है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मंगल पांडे का संबंध किस इन्फेंट्री से था? अच्छा क्वेश्चन है, मंगल पांडे का संबंध जो है किस इन्फेंट्री से था? तो चौंतीसवां इन्फेंट्री से था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि चतुर्थ बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुआ था? तो कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो जम्मू कश्मीर में हुआ था। ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जम्मू कश्मीर के कुंडल वन में। नेक्स्ट है स्वराज पार्टी का संबंध निम्न में से किस व्यक्ति से था? जो स्वराज पार्टी का संबंध जो है निम्न में से किस व्यक्ति से था? तो सी आर दास का। ठीक है, सी आर दास का संबंध जो है स्वराज पार्टी से था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम चाहेंगे कि आप लोग बताइएगा कि स्वराज पार्टी की स्थापना कब की गई थी और इसके महासचिव कौन थे। नेक्स्ट है कि सांप्रदायिक निर्वाचक, सांप्रदायिक निर्वाचक का जनक किसे माना जाता है? तो सांप्रदायिक निर्वाचक का जनक जो है लॉर्ड मिंटो को माना जाता है, लॉर्ड मिंटो को माना जाता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन आपके सुमिलित है? इसमें से कौन आपके सुमिलित है? तो देख लीजिए कौन सुमिलित है। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, प्रतिनिधि सरकार की स्थापना, ये तो सही है। मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ, केंद्र में द्वैध शासन, ये गलत है। मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व उन्नीस सौ नौ में, ये भी गलत है। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, प्रांतों में द्वैध शासन, ये गलत है, प्रांतों में नहीं केंद्र में। ठीक है, तो केवल सही कौन है? ए आपके केवल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो जो राष्ट्रीय ध्वज है उसका डिजाइन पिंगली वेंकैया ने तैयार किया था, पिंगली वेंकैया ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दो हज़ार अठारह में फीफा विश्व कप किस देश ने जीता था? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। दो हज़ार अठारह में फीफा विश्व कप किस देश ने जीता था? तो किसके द्वारा जीता गया था? फ्रांस के द्वारा। दो हज़ार बाईस का फीफा का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो कतर में किया जाएगा। नेक्स्ट है कि अगला एशियाई खेल कहाँ पर होगा? जो अगला एशियाई है कहाँ पर होगा? तो चीन में होगा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है 6 अगस्त 1945 तथा 9 अगस्त 1945 को क्रमशः जापान के हिरोशिमा तथा नागासाकी पर जो परमाणु बम गिराए गए थे उनमें से कौन सी अभिक्रिया हुई, उसमें से कौन सी जो अभिक्रिया होती है? तो विखंडन की अभिक्रिया होती है। विखंडन की संलयन कहाँ होता है? सूर्य में होता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अलकनंदा तथा भागीरथी नदी कहाँ आकर मिलती है? अलकनंदा तथा भागीरथी नदी जो है आकर कहाँ पर मिलती है? तो देवप्रयाग में मिलती है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जगोटा त्रिकोण से संबंधित देश है। जगोटा त्रिकोण से संबंधित देश है तो दक्षिण कोरिया, वियतनाम और जापान। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन जो है इस्पात उद्योग से, निम्न में से कौन जो है इस्पात उद्योग के संबंध में सुमिलित है? तो कौन आपके सुमिलित है? तो देख लीजिए कौन सुमिलित है। तमिलनाडु सेलम, ये तो सही है, ठीक है। दुर्गापुर आपके कहाँ पर है? उड़ीसा में नहीं है, पश्चिम बंगाल में है। भिलाई आपके पश्चिम बंगाल में नहीं है। राउरकेला कहाँ पर? उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में नहीं है। तो केवल आपके सही कौन हो जाएगा? ए आपके केवल सही ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन आपके सुमिलित है? काजीरंगा कहाँ पर है? तो असम में है काजीरंगा। उसके बाद है बांधवगढ़। बांधवगढ़ कहाँ पर है? जो बांधवगढ़ है ये बांधवगढ़ कहाँ पर है? तो बांधवगढ़ आपके मध्य प्रदेश में है। उसके बाद है नंदन कानन, ये कहाँ पर है? तो जो नंदन कानन है ये कहाँ पर है? उड़ीसा में है। और मेलघाट कहाँ पर है? तो महाराष्ट्र में। मेलघाट कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दूध सागर जलप्रपात कहाँ पर है? तो गोवा में है। कहाँ पर है? दूध सागर जलप्रपात गोवा में है। लगातार आप लोग इसका फोटो देखते होंगे, इसका फोटो वायरल होते रहता है हमेशा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नामचिक, नामचिक नमफुक कोयला क्षेत्र कहाँ स्थित है? नमचिक नामफुक कोयला क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा मंडल जो है सर्वाधिक गर्म होता है? तो कौन सा मंडल आपके जो है सर्वाधिक गर्म होता है? तो क्षोभ मंडल। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कर्नाटक और महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिमी घाट को क्या कहते हैं? अच्छा क्वेश्चन है कि कर्नाटक और महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिमी घाट को क्या बोला जाता है? तो सह्याद्री बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सह्याद्री बोला जाता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन से आपके सुमिलित नहीं है? इसमें से देख लीजिए कौन आपके सुमिलित नहीं है। तो देख लीजिए नाथुला सिक्किम में है तो सुमिलित है। और रोहतांग हिमाचल प्रदेश में सही है। शिपकिला कहाँ पर है? ये भी आपके हिमाचल प्रदेश में है। बोमडीला अरुणाचल प्रदेश में है तो सही है। तो सी वाला आपके सही नहीं है। शिपकिला जो दर्रा है यहाँ से आपके सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है। नेक्स्ट है रंगीत नदी कहाँ बहती है? रंगीत नदी जो है कहाँ पर बहती है? तो सिक्किम में बहती है। कहाँ पर? सिक्किम में बहती है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कर्क रेखा निम्न में से किस राज्य से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन राज्य से होकर गुजरती है? तो यहाँ पर नोट कर लीजिएगा आप लोग।
आपके गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। झारखंड, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, मिजोरम। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस अनुच्छेद के तहत नीति निर्देशक तत्व को न्यायालय में प्रश्नगत नहीं किया जा सकता है। अच्छा क्वेश्चन है ये कि किस अनुच्छेद किस अनुच्छेद होना चाहिए के तहत जो है नीति निर्देशक तत्व को जो है न्यायालय में प्रश्नगत नहीं किया जा सकता है। तो अनुच्छेद सैंतीस के तहत, अनुच्छेद सैंतीस के तहत। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राज्य निर्वाचन आयुक्त को कौन पद से हटा सकता है। तो जो प्रक्रिया उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने का है उसी प्रक्रिया से जो है राज्य के निर्वाचन आयुक्त को हटा सकते हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से राष्ट्रपति के कार्यकाल से संबंधित कौन सा क्रम आपके सही है। तो देख लीजिए कौन सा कार्यक्रम आपके सही है। इसमें आपको याद रखना है कि सबसे पहले आपके फखरुद्दीन अली अहमद आपके राष्ट्रपति बनते हैं, उसके बाद ज्ञानी जैल सिंह, फिर आर वेंकट रमन और डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा बनते हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। थोड़ा टफ क्वेश्चन था। नेक्स्ट है कि भारत में भारत में कितने बार आपातकाल लागू हो चुका है। तो भारत में जो है तीन बार आपातकाल लागू हो चुका है। कितने बार? भारत में तीन बार आपके आपातकाल लागू हो चुका है। कितने? तीन बार हो चुका है। कब कब हुआ आप लोग सभी लोग लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट है कि संविधान के उद्देशिका में किस मौलिक अधिकार का वर्णन नहीं है। तो संविधान के उद्देशिका में जो है किस मौलिक अधिकार का वर्णन नहीं किया गया है। तो आर्थिक स्वतंत्रता का वर्णन नहीं किया गया, जबकि विचार की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का वर्णन किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पंचायती राज की व्यवस्था से संबंधित समिति कौन सा है। अच्छा क्वेश्चन है कि पंचायती राज की व्यवस्था से संबंधित कौन सी आपके समिति है। तो बलवंत राय मेहता समिति है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय परिषद का गठन किस समिति के सिफारिश पर की गई थी। तो अंतर्राष्ट्रीय परिषद का गठन जो है किस समिति की सिफारिश पर किया गया था। तो केलकर समिति की सिफारिश पर, केलकर समिति की सिफारिश पर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि उद्देशिका में बयालीसवें संविधान संशोधन में कौन सा शब्द जोड़ा गया। तो समाजवाद धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक नहीं, समाजवाद पथनिरपेक्ष और अखंडता। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के भारत के राष्ट्रपति को किस प्रकार किस प्रकार आपके पद से हटाया जा सकता है। तो भारत के जो राष्ट्रपति को किस प्रकार से पद से हटाया जा सकता है। तो संसदीय प्रक्रिया के द्वारा, ठीक है, संसदीय प्रक्रिया के द्वारा, महाभियोग के द्वारा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है संघात्मक सरकार में क्या होता है। तो शक्तियों का विकेंद्रीकरण होता है, शक्तियों का विकेंद्रीकरण राज्य और केंद्र में होता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है। तो बरगद है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन है। तो गंगा का डॉल्फिन है, गंगा का डॉल्फिन है। चिली का चूकी मात खान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कॉपर के लिए प्रसिद्ध है, तांबा के लिए। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नर्मदा बचाओ आंदोलन से कौन जुड़ी है? तो मेधा पाटकर जुड़ी है। कौन? मेधा पाटकर। नेक्स्ट है कि भारतीय जलवायु से संबंधित ई एन एस ओ क्या है? तो एल नीनो है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य की है? तो सर्वाधिक जो जनसंख्या है उत्तर प्रदेश की है। कहाँ की है? उत्तर प्रदेश की। बिहार आपके तीसरे नंबर पर है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित का उचित निम्नलिखित का उचित मिलान करना है। इसमें से सही आपको एक तरीके से मिलान करना है, तो मिलान कर लीजिए। टिहरी बांध, जो टिहरी बांध है, टिहरी बांध कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। उसके बाद है सरदार सरोवर बांध गुजरात में है, ये भी सही है। तुंगभद्रा कर्नाटक में है, ये भी सही है। हीराकुंड बांध उड़ीसा में। तो सारे के सारे ऑप्शन सही है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन आपके सही नहीं है, इसमें से कौन आपके सही नहीं है? तो देख लीजिए, दलदली मिट्टी कच्छ की रण में तो सही है, नमकीन मिट्टी मरुभूमि में सही है, पीट मिट्टी उत्तर प्रदेश में ये आपकी गलत है, लेटेराइट मिट्टी तमिलनाडु में तो ये सही है। सी जो ऑप्शन है आपके गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कांच का गहरा नीला रंग किस कारण होता है? कांच का गहरा नीला रंग जो है किस कारण होता है? तो कोबाल्ट ऑक्साइड के कारण। किसके कारण? कोबाल्ट ऑक्साइड के कारण। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अमीबा किससे भोजन ग्रहण करता है? अमीबा जो है किससे भोजन ग्रहण करता है? तो आपको याद रखना है कूटपाद से। किससे? कूटपाद से। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इनमें से सबसे कम प्रदूषण किससे होता है? तो सबसे कम जो प्रदूषण है किससे होता है? तो सीएनजी से होता है। किससे होता है? सीएनजी से सबसे कम प्रदूषण होता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रकाश का प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसे कहते हैं? प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसे कहा जाता है? तो हाइजेन को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? हाइजेन को बोला जाता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन जो है परजीवी पादप है? इसमें से कौन जो आपके परजीवी पादप है? तो कौन है? कसकूटा है। कौन है? कसकूटा है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अमलगम क्या होता है? जो अमलगम है, अमलगम क्या होता है? तो एक तरह अमलगम क्या होता है? तो एक तरल पारा मिश्र धातु है। क्या है? एक तरल पारा मिश्र धातु है अमलगम। तो ए इसका राइट आंसर हो। नेक्स्ट है डीएनए किसमें पाया जाता है? तो केंद्रक में पाया जाता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि यदि किसी वस्तु का संवेग दुगना कर दिया जाए तो उसके गतिज ऊर्जा में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो 300 परसेंट की। कितने? 300 परसेंट की। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि दांत के निर्माण में निम्न में से किस तत्व का, किस तत्व की सर्वाधिक भूमिका है? तो किसकी भूमिका सर्वाधिक है? कैल्शियम की भूमिका सर्वाधिक है, कैल्शियम की, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रकृति कैसी होती है? अच्छा क्वेश्चन है कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ की जो है चुंबकीय प्रकृति कैसी होती है? तो ऋणात्मक होती है। कैसी? ऋणात्मक होती है। नेक्स्ट है कि इनमें से इन इनमें से का तक पॉलीमर्स एंजाइम स्रावन करते हैं। इनमें से इनमें से जो है तक पॉलीमर एंजाइम स्रावन करते हैं, तो इसमें आपको याद रखना है कौन करते हैं? इस्चीरिया। कौन? इस्चीरिया। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसे आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा ढंग से। नेक्स्ट है संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली का प्रतिफल है। दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली का प्रतिफल क्या है? तो युवा अशांति, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है वस्तु संयोग स्थापन का उदाहरण है। वस्तु संयोग स्थापन का उदाहरण क्या है? तो पेन और स्याही। क्या है? पेन और स्याही, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जब समाज सभी नियमों को मापदंडों के साथ पालन करता है तो उसे कहते हैं, तो उसे क्या बोला जाता है? समाजीकरण बोला जाता है। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है? तो 9.4 गुने दस पर पावर पंद्रह मीटर, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है I come I saw I conquered किसने कहा था? तो जूलियस सीजर ने कहा था। I come I saw I conquered किसने कहा था? जूलियस सीजर ने बोला था। There is no such things as a free lunch पुस्तक किसने लिखा है? तो किसके द्वारा लिखा गया है? ये पुस्तक लिखा गया है मिल्टन फ्राइडमैन के द्वारा, फ्राइडमैन के द्वारा लिखा गया है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार का वीटो का प्रयोग करते हैं? तो देखिए पॉकेट वीटो का भी प्रयोग करते हैं, निलंबनकारी वीटो का भी प्रयोग करते हैं। तो इसमें तो एक बार आप लोग चेक कर लीजिएगा, जो अत्यंतिक वीटो है इस, इसका प्रयोग आपके भारत के राष्ट्रपति नहीं करते हैं, इसका आंसर आप लोग जरूर चेक कीजिएगा। धान के खेत से किस प्रकार गैस निकलती है? तो धान के खेत से जो है सी एच फोर आपकी गैस निकलती है, सी एच फोर मीथेन निकलती है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जर्मनी की आधिकारिक मुद्रा क्या है? तो यूरो है। कौन है? यूरो है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पचहत्तर में से आप लोग कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं उसके बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और देखिए जितना भी क्वेश्चन आपके बिहार दरोगा, बिहार एसएससी पूछा है, सारे क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर लेंगे ताकि आपके जो बिहार दरोगा एग्जाम है वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको हेल्प हो सके। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you.